असलाम अलेकुम स्टुडेंट्स वेलकुम तो स्टुडी टाइम नाइन क्लास साइंस रूप का मैथेमाटिक्स जिसका चैप्टर नंबर 3 है लॉगरिथम्स और उसके एक्सराइज वन पांट फोरम कर रहे है और क्वेस्टन नंबर 1 का फॉर्ट नंबर 7 करने जारे हैं इसक इसको आप लॉग टेबल की मदब से मीं सौल कर सकते हैं जैसे कि आप इसले क्स्टारट नेते हुँ यहार रहे जैसे ऑफ इस विए का मैसे उसक्शा तरह ही इस्टार्ट नेंगे के जो भी क्वेस्जिन दिया जाता है उसको आप एक वरियेबल सेले करते ऊचango fact ik multiply by 92 है उपर under root 3 है ठीक है radical form है इधर ही आप इसको exponential form है convert कर दो under root 3 किसके equal होता है power के 1 over 3 power के equal होता है ठीक है नीचे अगर देखें तो 127 आ आ रहा है multiply by 246 under root 5 आ रहा है under root 5 के जगा power क्या आ जाएगी 1 over 5 के अब next step में आपने क्या करना है log on both sides दोनों तरफ लाग ले लिया तो इस तरफ अगर लाग लिया x के साथ लागा आ जाएगा log x और equal के इस तरफ single log में इसको लिख लेंगे log 83 multiply by 92 की power 1 over 3 divided by 127 multiply by 246 की power के आ आगे 1 over 5 log x equal के उस तरफ अब लाग को तमाम टम्स के साथ अला जालादा क्या करती है जाएगा distribute करती है जब हम distribution of log करेंगे तो laws of life log जो उसे logarithm के laws हम वो भी apply होंगे याई multiply plus में convert हो जाएगा जो powers होंगी वो log के start में आ जाएगी और divide minus में convert हो जाएगा ठीक है जो power होती है वो लाग के शुरू में आ जाती है 1.3 आगे लाग क्या आ गया 92 आगे मारे पास divide हो रही है value तो minus आ जागा है divide के जगा और next हमारे पास अगर देखें वोई question repeat हो रहा है दुपारा से अगर minus divide के over के नीचे two different terms है दो terms आ रही है तो जारी सी बात है devian की जगा क्या आ जागा minus याणि divide की जगा minus आ जागा जो अगली दो terms आप put करोगो उसको within a bracket put करो अगर एक ही term होगी तो वो as it is वैसी की वैसी आ जागी लेकिन अगर दो terms होती है तो आप उनको bracket में put करो तूँ क्योंके minus उन तमाम terms की sign को क्या करेगा change कर देगा minus के आगे याणि negative sign के आगे जब भी एक से ज्यादा terms आपने put कर गी है उनको हमेशा bracket में put करो क्योंके उनकी sign को minus change कर देते है तो आप इदर bracket लगाएंगे 127 है तो log 127 के साथ आ जाएगा आगे multiply है multiply किसके equal होता है plus के multiply plus के equal होता है और जब इसको log distribute किया जाएगा इसकी power देखे तो 1 over 5 power है जो के log के start में आ जाएगे और log आ जाएगा अगे log 246 bracket होगा close next step में अगर देखें तो सारी की सारी values as it is वैसी की वैसी रहेंगी जो minus होगा just इन तमाम दोनों जो values आरें brackets के अंदर इनकी signs को क्या करेगा change कर देगा सबसे पहले log 83 plus 1 over 3 log 92 आप देखें minus plus इसके शुरू में plus किस sign है तो minus plus minus log 127 इसी तरह minus plus ये भी क्या हो गया minus 1 over 5 log 246 आप next step में हम जो जो values log की दी गही हैं उन तमाम की values calculator की मदद से log की values find करेंगे और finally आप plus minus करके इसके answer की तरफ को जएगे जी students next step में log x वैसे का वैसे enter चलता जाएगा equal के उस तरफ सबसे पहले आरे है log 83 अब जिदिन value का log है उनको हम calculator की मदद से solve करेंगे log 83 solve किया calculator की मदद से तो हमारे पास value आई 1.9190 आगे plus 1 over 3 आ रहा है 1 over 3 is 80 वैसे रहेगा log 92 है उसकी calculator की मदद से value solve कर लेंगे तो हमारे पास आ गया 1.9637 आगे minus log 127 आ रहा है log 127 यह आ गया हमारे पास 2.1038 आगे minus 1 over 5 आ रहा है log 246 log 246 तो यह हमारे पास equal आ गया 2.3909 next step में हमारे पास log x as it is वैसे का वैसे चलता हुआ आएगा 1.199190 प्लस अगर देखे तो यह पूरी की पूरी time 3 से क्या हो और यह डिवाइट जो जो terms डिवाइट हो और यह उनको आपस में डिवाइट कर दे next में हमारे पास 2.1038 as it is वैसे का वैसे रहेगा minus अब अगर देखे तो 2.39095 से क्या हो और यह डिवाइट हो और यह डिवाइट कर दे 2.3909 divided by 5 तो यह मारे पास आ गया 0.4781 log x equal to इन दमाहन टर्म्स को जो plus minus हो रही है आपस में calculator की मतलस से इनको कर दे 1.9190 plus 0.6545 minus 2.1038 minus 0.4781 यह हमारे पास आ गया minus 0.0084 ठीक है यह हमारे पास finally value आ गया अब इसमें हमने क्या करना है जस्ट जो variable जिस variable से आपने इसको लेट किया यह यह एक से x का answer निकालने है x के साथ क्या रहा लाग लाग को हम equal की उस तरफ ले जाएंगे एक तरफ x रह जाएगा क्योंकि x का अपने answer निकालने है log जाब equal की उस तरफ जाएगा तो किसमें convert हो जाएगा anti-log और यह value as it is वैसी आगे minus 0.0084 x is equal to इसका anti-log ले लेंगे shift आगे आपने log दो बाने है और जो भी value आगे दी है minus 0.0084 तो हमारा इसका answer आ गया 0.9808 यह हमारा answer है question number 1 के part number 7 का next time question number 1 का part number 8 भी किसी lecture में करते हैं students ही हमारे पास question number 1 का last part है यह 8 वाला part है इसको हम solve करेंगे उसी तरह ही आप इस question को एक variable select कर लेंगे x select कर लेंगे let x is equal to 438 की power क्या आ गई 3 आगे यह multiply हो रही है आपस में multiply के sign में लगा देता हूँ आगे 0.056 के उपर square root है कि कह है square root simple square root left पे कुछ ना हो तो वो 1 over 2 power के equal होता है तो आप इसकी radical form बद्दम करके किसको exponential form में लेंगे square root किसके close है 1 over 2 के 1 over 2 power के और नीचे आ गया 388 की power क्या आ गया 4 next step में आप उसी तरह ही दोनों तरफ क्या ले लेंगे log लेंगे taking log on both sides दोनों तरफ log ले लिए इस तरफ लिया तो x के साथ log आ जाएगा log x और इस तरफ अभी single log में लिखेंगे इनको 438 की power 3 multiply by 0.056 raise to power 1 over 2 divided by 388 raise to power 4 अब next step में log x तो वैसे ही रहेगा end तक end पे आगे solve होगा equal के उस तरफ log को तमान terms के साथ आला जा जा डिस्टिब्यूट करती है जाएगा तो जब log को distribute करेंगे तो जो powers होजेंगी वो log के start पे आ जाएगे multiply plus में convert होजेगा और divide minus में convert होजेगा तो जब log को इदर distribute करेंगे अब इसके देखें तो इसकी power क्या है यह 3 3 किदर आ गया log के start में आगे 3 log 438 आ गया multiply किसमें convert हो गया प्लस में, इस तरह आप इसको जब लाग डिस्ट्यब्यूट करेंगे तो इसकी पावर 1 over 2 है, 1 over 2 की तरह आगी, स्टार्ट में आगे लाग, 0.056, आगे डिवाइड हो रही है, डिवाइड की जगा क्या आगे है, माइनस अब इसको जब लाग करेंगे इसकी पावर क्या आ रही है फोर फोर किदर आ जाएगी लाग के स्टार्ट में आगे लॉग 388 log x वैसे का वैसे रहेगा कोल कि उस तरफ सबसे पहले हमारे पास अब इसमें जिन-जिन वैलियो उसका log है उसको कल्कुलेटर की मदद से सॉल्फ करें सबसे पहले 3 आ रहा है 3 quazities वैसे का वैसे रहने देंगे log 438 का है log 438 तो यह हमारे पास आ गया जो कि 3 से multiply हो जाएगा 2.6414 next step में हमारे पास plus आ रहा है 1 over 2 और आ गया log 0.056 इसका भी log ले लेते हैं log 0.056 तो यह हमारे पास आ गया minus 1 0.2518 next step में हमारे पास क्या रहा है minus आ रहा है और आ गया 4 आ रहा है 4 वैसे रहेगा log ले लेंगे 388 का log 388 तो यह हमारे पास आ गया 2.5888 log x वैसे का वैसे रहेगा अब अगर देखें तो यह पूरी की पूरी टर्म 3 से क्या हो रही है या multiply हो रही है directly 3 से multiply हो रही है तो उसको multiply कर देते हैं 2.6414 multiply by 3 तो यह आ गया हमारे पास 7.9242 अगर हम देखें तो यह plus इस वाले minus से multiply हो तो क्या आ जाएगा plus minus minus में करवाट हो जाएगा और यह पूरी की पूरी टर्म 2 से क्या हो जाएगी divide हो जाएगी क्योंकि 2 ओवर के नीचे आ रहे है तो यह plus minus minus हो जाएगा minus अब यह हतम हो जाएगा क्योंकि यह वाले plus से multiply हो जाएगा log x equal to इन सब को हम calculator की मदद से solve कर लेते है 7.9242 minus 0.6259 minus 10.3552 तो यह हमारे पास value आ गई minus 3.0569 उसी तरह हैं आपने इसमें x की value find करनी है finally आप इन तमाम terms को solve करके एक single value पर पहुँझ गयो तो आपने आप next step में x की value find करनी है तो x की साथ log आ रहा है log को हम किदर shift कर देंगे equal की दूसरी तरफ जब equal की दूसरी तरफ shift होगा तो वो किस पर convert हो जागा anti-log में इदर हमारा x बच गया log इस तरफ आके किस पर convert हो गया anti-log में और आगे हमारे पास balance value प्रूद है प्रूद प्रूद आगे हमारे पास question number one का eight वाला part था और finally 3.4 का जो very first question था और ये examination point of view से question बोथ important है इस question के अंदर जो eight parts है इन में से एक question अकसर आपका board के paper में detailed question है ये जो long question होता है उसको आपने lightning ले लेना और इसको बड़े अच्छे तरीके से question के जो तमाम lectures हमको attentively सुनने है और question को लिख के practice करके उसको खुद करके देखने है ताके आपको board में next या examination में जब भी एक question आए तो करने में को problem ना हो next inshallah coming lecture में इस exercise के जो remaining question है वो हम करेंगे तब तक के लिए लिए लाफिस